OMR sheet भरते वक्त परिक्षार्थी कई बार कुछ ऐसी सामान्य गलतियां करते हैं जिससे उन्हें भारी नुकसान उठाना पड़ता है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि OMR sheet कैसे भरें और किन बातों का ख्याल रखें परिक्षा भावन में आपको मिलने वाली OMR sheet कुछ इस तरह की होती है इसमें आलग अलत कॉलम्स बने होते हैं जिन्हें आपको भरना होता है पहला कॉलम है नाम का इसे भरने के लिए उपर कुछ बॉक्स बने हुए हैं सबसे पहले आप बाई तरप से अंग्रेजी के ब्लॉक लेटर्स यानि कैपिटल लेटर्स में अपने नाम का एक-एक अक्षर भरना शुरू कीजिए जैसे यदि आपका नाम पियुश राज है तो बाई तरप से पहले बॉक्स में लिखें प, दूसरे में आई, तीसरे में वाई, चौथे में यू, पांचवे में एस, और छठे बॉक्स में लिखें इसके बाद एक बॉक्स छोड़कर आठवें बॉक्स में आर लिखें, न प्रतेक बॉक्स में जो लेटर आपने लिखा है, उसके नीचे उसी लेटर वाले गोले को काले बॉल पें से रंगिए, ध्यान रहे कि आप गोले के बाहर न जाएं, गोले को भरते वक्त, न तो इसे बहुत हलका भरें, और ना ही इसे बहुत ज़्यादा गहरा रंगे, ना अपने रोल नंबर के अंतिम अंक से OMR शीट में दिये गए अंतिम बॉक्स, यानि दाहिनी तरफ से OMR शीट भरना शुरू कीजिए, जैसे इस OMR शीट में रोल नंबर के लिए 6 बॉक्स दिये गए हैं, अंतिम यानि 6 बॉक्स में भरिये 4, 5 बॉक्स में भरिये 8, और 22 तर आपने जिस बॉक्स में जो अंक लिखा है उसके नीचे साउधानी से उसी अंक वाले गोले को काले बॉल पिन से रंगे। रोल नंबर वाले कॉलम के ठीक बगल में सेंटर कोड का कॉलम है। अगर आपका सेंटर कोड 00001 यानी 0001 है तो और सेंटर कोड की आखरी संख्या को दिये गए अंतिम बॉक्स से भरना शुरू किये। जैसा कि आपने रोल नंबर भरते वक्त किया था। चोथे बॉक्स में लिखिये एक, उसके ठीक बाई तरफ वाले यानी तीसरे बॉक्स में लिखिये 0 और इसी क्रम में इसे पूरा भरिये। अब प्रतेक बॉक्स के नीचे एक से लेकर 9 और अंतिम में 0 लिखा हुआ गोला बना हुआ है। आपने जिस बॉक्स में जो अंक भरा है, उसके ठीक नीचे साउधानी से उसी अंक वाले गोले को रंगिये। रोल नंबर के नीचे टेस्ट नंबर का कॉलम दिया गया है। टेस्ट नंबर संस्थान द्वारा पहले ही आपके शेडियूल में बता दिया जाता है। अगर यह पहला टेस्ट है तो इसका नंबर होगा 01, इसमें दो बॉक्स बने हुए हैं, इन्हें उपरोक्त विधी से ही भरें, यानि पहले अंतिम बॉक्स में एक, और फिर ठीक उसकी बाईं तरफ वाले पहले बॉक्स में लिखें 0, प्रतेक बॉक्स के नीचे एक से लेकर 9 और अंतिम में 0 ने लिखा हुआ गोला है, जैसा कि हमने पहले ही बताया है, इसे उपर बताये गए विधी से साउधानी के साथ रंगिये, अब देखिए कि आप प्रश्नों के सही विकल्प कैसे भरेंगे, प्रश्न संख्या के सामने विकल्प A, B, C और D लिखे हुए गोल आगे भी रंगिये, OMR शीट को कम्प्यूटर के जरीए चेक किया जाता है, आपकी छोटी सी गलती या लापरवाही से कम्प्यूटर OMR शीट को रिजेक्ट कर सकता है, इसलिए OMR शीट भरते समय कुछ बातों का हमेशा ध्यान रखिये सबसे पहले परिक्षन पुस्तिका यानि क्वेस्चन बुकलेट में दिये गए निर्देशों को ध्यान से पढ़िए, निर्देशों को पढ़े बिना OMR शीट भरना शुरू मत कीजिए, निर्देश में जिस तरह के पेन का प्रयोग बताया गया हो, वही प्रयोग कीजिए आमतोर परिक्षा में काले बॉल पेन से OMR भरने का निर्देश दिया जाता है, लेकिन कुछ विद्यार्थी इसे पेंसिल से या अन्य किसी रंग के पेंसे भर देते हैं, ऐसी स्थिती में आपकी OMR शीट को रिजेक्ट किया जा सकता है, ध्यान रखिए कि अलग-अलग पर बारकोड वाले हिस्से पर या किसी कोने में कुछ अंक लिख देते हैं या फिर अपना रोल लंबर इत्यादी लिखते हैं, ऐसे में आपके उत्तर पत्रक का मुल्यांकन नहीं हो पाएगा, OMR शीट को भरते समय प्रवेश पत्र से मिलान अवश्य कर लें, किसी भी अधा के स्थिती में कक्ष निर्ख्षक से अवश्य संपर्ख करें, गलत ना भरें अधार क्ष लेक entendu है, किसी लेढ दें हो से अवश्य को भ्रेया से रह– अभर कि लेड़, अवश्य कर वा éta Re झाल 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 झाल